साथियों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। सेट का रिज़ल्ट आ चुका है और जिन साथियों ने सेट क्वालिफाई किया है उन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई। साथियों, कई साथियों के मेरे पास अभी भी मैसेज आ रहे, कॉल आ रहे कि सर जो है रिज़ल्ट कैसे देखें, रोल नंबर कैसे देखें। तो सिंपल प्रोसेस है भैया रिज़ल्ट देखने की। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सिलेबस के बारे में और थोड़ा पहले बता देते हैं कि रिज़ल्ट कैसे देखना है। तो कई साथियों को रिज़ल्ट देखने में अभी भी दिक्कत आ रही है। तो रिज़ल्ट देखने में कुछ नहीं है, आप रिज़ल्ट सेक्शन में जाओ ना भैया, रिज़ल्ट सेक्शन में गए अपन और रिज़ल्ट सेक्शन में जाते ही ओपन हो गया है टाइटल स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट। अब यहाँ पर देखेंगे तो रिज़ल्ट दिख नहीं रहा है, थोड़ा ऐसे स्क्रॉल करें, नीचे आए और ये केमिकल साइंस का जो रिजल्ट आए वो आ गया साहब। ये केमिकल साइंस का रिजल्ट, ठीक है साहब, ये आ गया केमिकल साइंस का रिजल्ट। देखिए आप अपना केमिकल साइंस का रिजल्ट ये दे रखा है, केमिकल साइंस का रिजल्ट। इसमें नीचे कट ऑफ मार्क्स से रखे कितने कैंडिडेट सिलेक्ट हुए ये दे रखे। अनरिजर्व में फोर्टी एटी सिक्स है, ओबीसी में फिफ्टी फोर है, एससी में फोर्टी एट कैंडिडेट सिलेक्ट हुए ये दे रखा है। और जो जो सिलेक्ट हुए उन कैंडिडेट के रोल नंबर दे रखे साहब। तो जो कैटेगरी में है वो अपना रोल नंबर देख सकते हो, ओबीसी कैटेगरी में वो ओबीसी में देखे, हो सकता है कि अच्छे नंबर आए तो जनरल कैटेगरी में भी रोल नंबर हो सकते हैं, तो दोनों जगह देख ले। पहले जनरल में देखिए, जनरल में नहीं है तो अपनी जो कैटेगरी में है उसमें देखिए। एससी वाले एससी में देखिए, एसटी वाले एसटी में, ओबीसी वाले ओबीसी में और ईडब्ल्यूएस वाले ईडब्ल्यूएस में। और अदर स्टेट के तो सिर्फ जनरल में देखना है उनको, क्योंकि अंदर स्टेट के जो फॉर्म फिलअप हुए थे वो ओनली जनरल कैटेगरी में ही भरे जाते हैं। तो ये तो बात हुई साहब एमपी सेट रिजल्ट के बारे में। तो रिज़ल्ट आप ऐसे देख सकते हो। अब हम चर्चा करने जा रहे हैं कि आपको या ये जो है Assistant professor की प्रिपरेशन करने के लिए, केमिकल साइंस की प्रिपरेशन करने के लिए मेरे द्वारा जो है बैच लॉन्च की जा रही है और पूरा सिलेबस जो है वो एप्लीकेशन पर आपको कंप्लीट करवाया जाएगा। अभी MPshikshakchayanParikshachemistry में जो तैयारी करवाई थी हमने, बहुत बेहतर तैयारी रही थी। लगभग 30 से 40 कैंडिडेट गवर्नमेंट जॉब में लग जाएंगे इसमें आराम से, 30 से 40 आराम से, क्योंकि इतने ना कैंडिडेट के नंबर जो है 70 अबव जो है, लगभग 30 कैंडिडेट के नंबर होंगे, 80 अबव के नंबर जो है वो पंद्रह दस से 15 कैंडिडेट के नंबर जो है 80 अबव हैं। तो अच्छे नंबर आए 100 में से। और कैटेगरी वाइज देखें तो नीचे तक भी मेरिट जाएगी तो अच्छे खासे कैंडिडेट जो है सिलेक्ट होंगे उसमें। अब बारी आई है Assistant professor की तैयारी करवाने के लिए। Assistant professor बनाएंगे अब कैंडिडेट्स को। तो ये जो हमारा जो बेसिकली जो चर्चा है या जो हम जो पढ़ाते हैं, जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए है, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए जो हम हम जो कंटेंट दे रहे हैं वो कहीं नहीं मिलेगा साहब।
क्योंकि अधिकतर जो चैनल पे वाले हैं या जो भी ऑनलाइन पढ़ाते हैं वो उनका जो मीडियम जो है रहता है ओनली इंग्लिश रहता है, तो वहाँ पर हिंदी मीडियम वाले कैंडिडेट को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। वो दिक्कत हमारे यहाँ पर नहीं आएगी, वो दिक्कत यहाँ पर पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगी, मज़ा आएगा पढ़ने का। ये जो तैयारी करना है अच्छे से करना है, बेसिक टू एडवांस प्रिपरेशन करना है, बेसिक टू एडवांस। अब बात यह है कि हमने जो इतने टाइम का जो अनुभव हुआ है, इतने सारे पेपर्स देखते हैं, नेट सेट के पेपर हैं या Assistant professor एग्ज़ाम के पेपर, सभी पेपर का हमने जो है एनालिसिस कर रखा है। पेपर जो बनता है बेसिक से एडवांस तक एडवांस बनता है, और हमने खुद ने जो है, हम खुद इस तपस्या में तपे हुए हैं। मैंने खुद ने सेकंड ग्रेड की जॉब जो है वो क्विट करी थी, उसमें अच्छे नंबर से सिलेक्ट हुआ था। फिर फर्स्ट ग्रेड की जॉब है वो तो खैर अभी है ही, अभी फर्स्ट ग्रेड की जॉब कर ही रहे। तो इसमें मेरा ऑल एमपी जो है बारहवीं रैंक बना था और ज़िले में फर्स्ट रैंक बना था। मैंने खुद ने जो है सेट क्वालिफाई कर लिया है। तो ये भी, ये सारा जो है मैं सब्जेक्ट के टच में हूँ, इसलिए जो है सारी जो दिक्कतें हैं कि किस तरीके से पेपर बनेगा, कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए, सारा गाइडेंस आपको जो है मस्त तरीके से आपको मिलता रहेगा। यदि आप जो है कोर्स में जुड़ेंगे तो निश्चित ही आपको बेनिफिट मिलेगा। तो जो कोर्स है, अगर आप कोर्स आप देखेंगे, अब हम कोर्स की चर्चा करते हैं साहब, अब कोर्स की, आपका जो कोर्स है सिलेबस देखोगे यहाँ से, इस जगह से एग्जामिनेशन में जाओगे, सिलेबस एंड स्कीम यहाँ पर जाओगे, आपको सिलेबस मिल जाएगा। हर एक एग्जाम की सिलेबस यहाँ पर पड़ा हुआ है। ओके, तो सिलेबस आप यहाँ से देखोगे, आपको काहे का सिलेबस देखना साहब, आप Assistant professor की एग्जाम देने जा रहे हो, कौन से सब्जेक्ट से देने जा रहे हो, केमिकल साइंस से देने जा रहे हो, तो यहाँ पर जाओगे, chemistry में जाओगे, ये आ गया साहब आपके लिए chemistry. Chemistry पे क्लिक करोगे, आपका सिलेबस आ गया साहब। यहाँ पर जो आपका जो पेपर जो सब्जेक्ट का रहेगा, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। सेकंड पेपर है और 150 क्वेश्चन आएंगे और 600 नंबर यहाँ पर कवर होंगे, 600। ओके, तो ये जो है आपको जो है ये वाला जो है ये वाला पेपर हमारे द्वारा कंप्लीट करवाया जाएगा, 600 नंबर जो मैक्सिमम पार्ट है इसका। ओके, इसमें इंटरव्यू भी है, साक्षात्कार भी है 100 मार्क्स का, 50 और 100, 150, 200 नंबर, 200 क्वेश्चन रहेंगे टोटल। दो सत्र में होगी ये आपकी एग्ज़ाम, प्रथम प्रश्न पत्र, द्वितीय प्रश्न पत्र। ओके, तो जो फर्स्ट पेपर है वो जो सिलेबस साहब जो एमपीपीएससी का जो जीएस का है ना, वो वाला सिलेबस यहाँ पर डाल दिया है। और इसमें यह भी है कि प्रथम प्रत्येक प्रश्न पत्र में 40% मार्क्स लाना, तो 40% मार्क लाना, नंबर लाना तो बहुत छोटी बात है वैसे, और कैटेगरी वालों के लिए 30%। तो अच्छे से तैयारी कीजिए। सिलेबस अगर आप देखोगे तो हमने जो प्रिपरेशन करवाई थी MP शिक्षक चयन परीक्षा, एमपी टीचर्स सिलेक्शन टेस्ट की प्रिपरेशन करवाई थी, उससे बहुत कुछ मैच करता है। ये तो फर्स्ट पेपर का सिलेबस है साहब, जिसके पचास क्वेश्चन बनेंगे, दो सौ नंबर आपको यहाँ से कवर करने हैं। फिर बात करें हम जो है chemistry के सिलेबस की, तो chemistry के सिलेबस में आपको जो है यहाँ से केम, केमिकल साइंस का जो आपका मेन पेपर रहेगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और छः सौ नंबर आपको यहाँ से कवर करने हैं, सिक्स हंड्रेड मार्क्स यहाँ से कवर करने हैं। अब जब आप सिलेबस देखोगे साहब इसका केमिकल साइंस का, चलिए नीचे चलते हैं। ये है साहब आपके सिलेबस। पेपर बेसिक से एडवांस बनेगा, बेसिक से एडवांस। ऐसा नहीं है कि एडवांस की तैयारी करते रहें और बेसिक चीज़ें भूल जाएं। ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करनी पड़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट लगाने पड़ेंगे, तब जाके जो है एग्ज़ाम में सफल हो पाएंगे। अगर तैयारी में कुछ चूक रह गई तो फिर बाद में जीवन भर पछतावा रहेगा कि यार थोड़ी और तैयारी कर लेते तो मज़ा आ जाता। ये दिल में कसक नहीं रहनी चाहिए। तैयारी इतनी करना है कि सिलेक्शन लेना ही लेना, बस ये सोच के तैयारी करना। कई बार क्या होता है कि अपन एडवांस पढ़ते रहते हैं, सारी ये चीज़ें आती हैं, लेकिन हम रिवाइज़ नहीं कर पाते, बेसिक चीज़ें अगर कंप्लीट नहीं कर पाते, बहुत सारी चीज़ें वन लाइनर रहती है, एक बार रीडिंग में कंप्लीट हो रही है कि एक बार रीडिंग कर लेते तो शायद ये वाला जो क्वेश्चन जो है सही कर पाते, तो वो कसक नहीं लेनी चाहिए। रीडिंग कर लीजिएगा साहब, अच्छे से बेसिक से तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि आप Assistant professor का पुराना पेपर देखोगे तो आपको बेसिक से एडवांस दिखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे दिखेंगे यार इस तरीके से सिंपल क्वेश्चन बने क्या, तो बनेंगे साहब, सिंपल क्वेश्चन भी बनेंगे और एडवांस क्वेश्चन भी बनेंगे और मीडियम क्वेश्चन भी बनेंगे, सभी तरह के क्वेश्चन बनेंगे। तो ये है। अब जब अगर इस चैप्टर से कोई क्वेश्चन बनेगा तो साहब बेसिक का ही बनेगा ना, क्योंकि क्लास इलेवंथ का चैप्टर है ये, क्लास इलेवंथ chemistry में दे रखा है। जब आप इस इसमें जाओगे, इस चैप्टर में जाओगे, तो यहाँ पर भी बहुत बेसिक से क्वेश्चन बनेंगे, थोड़ा बहुत एडवांस में आ जाएंगे, फेज रूल वगैरह, यहाँ से भी थोड़ा बीएससी का सिलेबस आ गया। ओके, ये चीज़ें हैं, ये इलेवन ट्वेल्थ से रिलेटेड हैं ये सारी चीज़ें, तो यहाँ से क्वेश्चन वैसा ही बनेगा। फिर electrochemistry, electrochemical cell, chemistry of colloids, surface chemistry, chemical kinetics, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन बनेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पेपर पिछली बार सिंपल ही बने थे क्वेश्चन इनसे, इन चैप्टर से। फिर पेरियोडिसिटी, एटॉमिक स्ट्रक्चर साहब, chemi chemistry of normal elements, S block element, P block element से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं साहब, ट्रांजिशन एलिमेंट से बनते ही, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट से बनते ही बनते हैं। तो S P D F block element, atomic structure और पेरियोडिसिटी, बहुत सिंपल चैप्टर है, मज़ेदार चैप्टर है, basic to advance with concept के कंप्लीट कर लेना।
फिर बात करते हैं साहब एसिड एंड बेसेस थ्योरीज जो बीएससी में दी हुई रहती है, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री है, पॉलीमर केमिस्ट्री है, फोटो केमिस्ट्री। फोटो केमिस्ट्री अब थोड़ा ये एडवांस में आ गया, थोड़ा एडवांस में पूछ लेंगे यहाँ से। केमिकल बॉन्डिंग से क्वेश्चन बनते ही बनते, अच्छे से केमिकल बॉन्डिंग करके जाना है साहब। Organometallic chemistry, okay, organometallic chemistry है, बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री करना आपको अच्छे से जो बीएससी के सिलेबस में, न्यूक्लियर केमिस्ट्री करना है, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, ओके, स्पेक्ट्रोस्कोपी करना ही करना है, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो सभी चीज़ों को अच्छे से रिवाइज करके जाना। अब ये जो ये जो टॉपिक देखोगे साहब आप, सेम टू सेम आपको जो फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में था पूरा पूरा वो का वही है। फर्स्ट ग्रेड का जो चयन परीक्षा का जो सिलेबस था, चयन परीक्षा परीक्षा का जो सिलेबस था उसमें दिया तो एडवांस था, लेकिन पेपर बेसिक्स बना था। तो तैयारी अगर होता हो सकता है कि 2018 का जो पेपर बना था MP शिक्षक चयन परीक्षा के लिए, तो वो एडवांस बना था साहब, इसमें जो है बेसिक से पेपर बना लिया। तो अलग अलग चीज़ें अलग अलग टाइम पर होती रहती हैं। तो तैयारी दोनों तरह से कि एडवांस आया तो भी कर, करेंगे हम, और बेसिक आएगा तो भी हम पेपर सॉल्व करेंगे और अच्छे नंबर लाएंगे, ये चीज़ होनी चाहिए। तो ये पूरा पूरा सेम टू सेम ये वाला यूनिट चैप्टर किसमें चयन परीक्षा में भी था साहब, ये भी पूरा पूरा जब सिलेबस देखोगे ये एट्थ यूनिट का पूरा पूरा एज it is आपके जो है चयन परीक्षा एमपी टीचर्स सिलेक्शन एग्जाम थी उसमें सेम टू सेम सिलेबस था। नेट का सिलेबस है, सेट का सिलेबस सेम टू सेम है। फिर अगर अपन आगे बढ़े, अब क्या होता है कि जो कैंडिडेट जो है भाई साहब सबसे ज़्यादा दगाबाज किसके साथ हुई थी, सब सबसे ज़्यादा धोखेबाजी किसके साथ हुई थी चयन परीक्षा में, उनके साथ हुई थी कि लोगों ने देखा कि ये जो सा ये जो नेट का सिलेबस दे रखा है तो पेपर नेट लेवल का आएगा। लोगों ने नेट के जो कोर्स पढ़ा रहे उनसे कोर्स कोर्स परचेस कर लिए और पढ़ते रहे बड़ा डिटेल में नेट के बारे में, पता चला पेपर बेसिक्स बन गया। अरे भैया इतना पढ़ने की कहाँ ज़रूरत है, समुद्र है साहब, पढ़ाई कभी ख़त्म थोड़ी होती है क्या। आपको एग्ज़ाम में सिलेक्ट होने के लिए ज़रूरी ये है कि क्या नहीं पढ़ना है और क्या पढ़ना है। अगर आपको ये मालूम पड़ गया तो आप एग्ज़ाम में सिलेक्शन ले लोगे। आपके पास आपको कितना नॉलेज है कोई लेना देना नहीं है साहब, जब तक आप एग्ज़ाम में सिलेक्ट नहीं हो। और यार बहुत डीप नॉलेज है साहब सब्जेक्ट का, अरे सब्जेक्ट का डीप नॉलेज होने से क्या होता है साहब, सिलेक्शन दोगे तो बढ़िया है ना, बहुत अच्छा पढ़ा रहे साहब, इस टॉपिक को तो इतना डीप में पढ़ाया कि मज़ा आ गया साहब। उसी टॉपिक को डीप में पढ़ा लोगे तो बाकी बाकी टॉपिक कब कंप्लीट करोगे। तो ये चीज़ होनी चाहिए कि किस टॉपिक को कितना पढ़ना है और कहाँ तक क्वेश्चन बन सकता है, ये इंपॉर्टेंट है आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो। नहीं तो पढ़ते जाओ ना, अथाह सागर है। आप जीएस का पेपर पढ़ोगे, पढ़ते जाओ एमपीपीएससी के लेवल से अगर आप पढ़ोगे तो कभी कवर ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि दो दो साल से लोग प्रिपरेशन करते हैं। अगर आप ये प्रिपरेशन अगर नेट सेट की नेट के लेवल से करोगे कि हाँ एडवांस लेवल से करते जाओ, एक एक साल से लोगों की नेट नहीं निकलती है। लेकिन जो एक प्लानिंग से तैयारी करते हैं, वो लोग सिलेक्शन लेके चले जाते हैं। तो तैयारी कैसे करना, पूरी प्लानिंग से तैयारी करना। तो इसमें जो सिलेबस तो बहुत ब्रॉड दे रखा है, लेकिन उस ब्रॉड को कैसे कम करना है और कैसे क्वेश्चन बनेंगे और कैसे प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन लगाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपन जो है कवर कर पाए, तो वो चीज़ है साहब। ये नाइन्थ यूनिट बिल्कुल नेम रिएक्शन वगैरह है, और लास्ट यूनिट वापस बिल्कुल जो है सिंपल है साहब, सिंपल चैप्टर है। तो बस मेरा का मेरा इस वीडियो का बनाने का ये उद्देश्य था कि आपको सिलेबस सिलेबस से इंट्रोड्यूस करवा दें। सिलेबस तो आप देख ही सकते हो, M P P S C site पर है ये। तो आपको जो है एप्लीकेशन की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेरे मोबाइल नंबर भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे और कुछ डेमो वीडियो की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ओके, तो बेसिक टू एडवांस तैयारी करवाई जाएगी। लगभग डेढ़ सौ के समथिंग वीडियो और ज़्यादा वीडियो बनेंगे। ये ये वीडियो जो है एप्लीकेशन पर अपलोड किए जाएंगे, उनके पीडीएफ नोट्स आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। ओके, और अगर इसके बाद में जो पूरी अगर टेस्ट सीरीज़ अलग से रहेगी तो टेस्ट सीरीज़ जो है टेस्ट सीरीज़ भी करवाई जाएगी, ताकि वहाँ से जो क्वेश्चन जो है क्वेश्चन को आपको समझने में आसानी हो, आसानी आसान तरीके से जो है आपको जो पेपर आएगा उसको किस तरीके से सॉल्व करना है, किस तरीके से एनालिसिस करना है, ऑप्शन कैसे देखना है, वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी सीखने को। ओके, तो साथियों अच्छे से तैयारी में भिड़ जाइए, क्योंकि Assistant professor का एग्ज़ाम है, छोटा मोटा एग्ज़ाम नहीं है, कंपटीशन बहुत अच्छा है। तो साथियों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।